तो दोस्तों ये आपके सामने Nifty का चार्ट है, बहुत ही इंटरेस्टिंग चार्ट पैटर्न होने वाला है जो मैं आपको समझाऊंगा अभी। वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। पहले हम सेक्टर वाइज रोटेशन की बात करते हैं। लास्ट फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में कोई भी ऐसा सेक्टर नहीं था जो बहुत ज़्यादा बजिंग होगा। टेलीकॉम सेक्टर था 2% के आसपास और कंज्यूमर गुड का 1% के आसपास। बाकी कोई भी सेक्टर यहाँ पर स्ट्रेंथ नहीं दिखा रहा था और यही रीज़न था कि पूरा मार्केट आपको साइडवेज देखने को मिला, कोई बहुत अच्छा बहुत बड़ा खास मोमेंटम नहीं था। वहीं पर अगर हम यूएस मार्केट की बात करें, यूएस फ्यूचर्स फ्लैट है, डाउ जोन्स फ्लैट है, नैस्डैक में 180 पॉइंट की तेजी। अगर ये तेजी बरकरार रहती है तो हमको मंडे के ट्रेडिंग सेशन में IT stocks में एक अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है, अगर ये तेजी बरकरार रहती है ओनली तब। तो यूएस मार्केट कह रहे हैं भाई हम फ्लैट हैं, आप अपना हिसाब किताब देख लो। Nifty के चार्ट पर मैं चलता हूँ और Nifty के चार्ट में बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, अगर आप देखोगे तो ये एक चैनल पैटर्न में इस तरीके से ट्रेड कर रहा है। अभी ये क्या है, कई लोग ना फोमो में आ चुके हैं, फियर ऑफ मिसिंग आउट। ऐसा नहीं है कि मैं अभी बता रहा हूँ, जब हम प्रीवियसली की मैं बात करूँ कुछ दिन पहले की, लगातार जब इस लेवल पर पहुंचा तो लोग बहुत बेरिश हो गए थे, नहीं अब तो मार्केट डूब जाएगा, ये होगा वो होगा। मैंने कहा था भाई ये तो प्राइस एक्शन को फॉलो करो या न्यूज़ को फॉलो करो। मार्केट ने किया क्या, इतनी फास्ट रिकवरी यहाँ से दी। अब लोग यहाँ पर फोमो में आ चुके हैं, FOMO fear of missing out, यानी कि मुझसे मिस हो गया और मुझसे मिस हो गया, हर कोई यही कह रहा है। अब लोग वो क्या कर रहे हैं, यहाँ पर पकड़ने का ट्राई कर रहे हैं, इंडेक्स हो या फिर स्टॉक्स को। अब लेकिन ये क्या कर रहा है, अपने चैनल पैटर्न की अपर लाइन पर पहुंच चुका है, तो ये बहुत ज़्यादा रिस्की जोन है। मैं इसीलिए इस वीडियो को बहुत ही डिटेल में बना रहा हूँ, छोटी वीडियो बना रहा हूँ, क्रिस्प बना रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पर अगर आप लेते हो तो आपके पास स्पेस कितना बचा। मान लो मार्केट यहाँ तक ऊपर गया और यहाँ से रिवर्सल ले लिया, छोटा मोटा रिट्रेसमेंट ले लिया, तो आप तो फंस जाओगे, कहोगे कि यार मार्केट प्रॉफिट ही नहीं देता। देगा कहाँ से भाई, तुम टॉप में खरीद रहे हो हमेशा, तो देगा कहाँ से प्रॉफिट। थोड़ा सोचने वाली बात है ये। तो अब हिसाब किताब ये है, इसको छोटे टाइम फ्रेम पर समझने का ट्राई करते हैं, 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर इसको समझने का ट्राई करते हैं। ओके, तो ये आ चुके हैं हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो यही मैं बता रहा था कि स्पेस काफ़ी कम है। मान लो हम ब्रेकआउट में ट्रेड कर भी लेते हैं और ये ऊपर गया, कितना ही ऊपर जाएगा, थोड़ा सा ही ऊपर जाएगा। तो इस हिसाब से अगर बाइंग करनी है तो कौन सा वो सुटेबल लेवल है बाइंग का हमारे लिए, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो <clears throat> Nifty की अगर मैं बात करूँ तो 22,780 ये आपके लिए एक डिप बाइंग लेवल की तरह काम कर सकता है। इनकेस मार्केट इतनी बड़ी रैली दी है, एक अगर गैप डाउन यहाँ पर दे देता है तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा डिप बाइंग लेवल की तरह ये एक्ट करेगा और एक काफ़ी अच्छा बाइंग साइड का लेवल बन सकता है। ठीक है, गैप डाउन या फिर मान लो मार्केट नीचे आ गया तो भी एक बहुत ही अच्छा लेवल बाइंग का हो सकता है। दूसरा बाइंग का लेवल जो आपके लिए होगा वो होगा 22,550, 22,550 का। इन केस, क्योंकि इतना नीचे आना तो पॉसिबल अब है नहीं, क्योंकि काफ़ी 400-500 पॉइंट हो जाता है, बट मार्केट है कुछ भी कर सकता है। अगर ये बड़ा गैप डाउन दे दे और एक फॉल आ जाए या सेकंड हाफ तक गिरता गिरता यहाँ तक पहुँच जाए, तो फिर आप समझ लो कि ये आपको अब अपॉर्चुनिटी फिर से एक मौका मिल चुका है मार्केट ने आपको एक बाइंग साइड का मौका फिर से दे दिया है। तो ये दो बाइंग लेवल रहे, ब्रेकआउट लेवल में अभी Nifty में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, तो बाइंग साइड की बात रही। अब बात करते हैं सेलिंग साइड के लेवल की। तो सेलिंग साइड का लेवल बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, वो होने वाला है आपका 23,150 टू 200, यानी कि 23,150 से लेकर 23,200, और बिल्कुल जो चैनल पैटर्न की अपर ट्रेंड लाइन है बिल्कुल 200 और 150, क्योंकि अगर मार्केट यहाँ पर गैप अप ओपन देता है तो भी ये सेलिंग लेवल की तरह काम करेगा, फ्लैट ओपन के होने के बाद ऊपर जाता है तो भी ये सेलिंग लेवल की तरह काम करेगा। तो एक सेलिंग लेवल और दो बाइंग लेवल आपके Nifty में रहने वाले हैं। अगर मैं आपको Banknifty का बात बताऊं तो Banknifty का चार्ट थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अभी मैं आपको Banknifty का चार्ट खोल के दिखा रहा हूँ। सो ये देखिए, <clears throat> अब Banknifty के चार्ट में दोस्तों देखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। पहले मैं क्या करता हूँ, ये सारे लेवल्स हटाता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो। सो अब देखिए, मतलब जस्ट मैं कह रहा हूँ 2 दिन पहले की बात है my dear friend, सिर्फ और सिर्फ 2 दिन पहले की बात, Nifty काफ़ी ऊपर जा चुका था लेकिन Banknifty ऊपर नहीं गया था, Banknifty यहाँ पर था। मैं आपको ये भी बोल रहा था कि भाई Banknifty में अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि Banknifty के जो टॉप लीडर स्टॉक हैं, 2-3 टॉप लीडर स्टॉक हैं, वो अभी अपने ऑल टाइम हाई से काफ़ी नीचे ट्रेड कर रहे हैं, और अगर उनमें 2-2, 3-3% का मोमेंटम आता है तो Banknifty काफ़ी ऊपर भाग सकता है, और अगर Banknifty ऊपर भागता है तो वो स्टॉक भी काफ़ी भागेंगे। अब आप खुद जाके चेक करो, मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा कि वो स्टॉक जो थे टॉप लीडर 2-3 स्टॉक, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अभी 2-3% का मोमेंटम दिया और Banknifty यहाँ आ गया है। और मुझे ऐसा लगता है कि वो और बड़ा 5-4% का मोमेंटम अभी और देंगे, बट अभी थोड़ा सा आप ऊपर आ चुका है, वो स्टॉक भी ऊपर आ चुके हैं और Banknifty ऊपर आ चुका है। कहाँ पर मैंने बताया था, ऐसा नहीं कि मैंने बस तुक्के में हवा में तीर मार दिया, नहीं, डेली मैं आपको बता रहा हूँ। ये मैंने यहाँ पर भी अपडेट किया था और लिंक भी डाला था उस दिन, बताया भी था कि भाई I am bullish in this stock for next 1 year, I am holding high weightage of my portfolio of this stock. तो स्टॉक का नाम भी बताया था, बैंकिंग सेक्टर का स्टॉक है, स्टॉक विट्स की वेबसाइट है, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है। तो क्यों नहीं, मतलब क्यों नहीं आपने क्लिक किया और क्यों आपने चेक नहीं किया। डेली मैं एक चार्ट पोस्ट कर रहा हूँ, फिर चेक, फिर चार्ट पोस्ट किया, is this pattern chart pattern making inverse head and shoulders pattern. तो अब ये देखिए वीकली टाइम फ्रेम पर ये अब खोल के देखो चार्ट कौन सा है, कौन सी कंपनी, ये तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में वहीं से पता चलेगा। अभी अभी मैंने एक स्टॉक और पोस्ट किया, good result, stock gave a good breakout, बहुत अच्छे रिजल्ट आए और कम स्टॉक ने वीकली टाइम फ्रेम पर एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न का ब्रेकआउट दिया है और वॉल्यूम भी बढ़ रहे हैं। तो ये आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में अपनी स्टडी करो। बाय सेलिंग तो आप तभी करना जब आपका चार्ट पैटर्न आपके क्राइटेरिया के हिसाब से फिट बैठेगा, बट ये एजुकेशनल पर्पस के लिए। और ये स्टॉक विट्स की वेबसाइट में सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ मुझे ये लगती है कि मान लो आप बहुत अच्छी एनालिसिस करते हो लेकिन आपके पास कोई प्लेटफॉर्म नहीं है शेयर करने के लिए, तो आप यहाँ पर जाओ और यहाँ पर पोस्ट का बटन करो और अपना चार्ट पोस्ट कर दो। अब लोग आपके चार्ट को देखेंगे, बताएंगे कि आपने गलत पोस्ट किया है या फिर सही पोस्ट किया है। कोई चार्ज नहीं है, free of cost learning purpose के लिए बनाई गई है वेबसाइट। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जब ऐसी चीज़ें होती हैं तो इनका बेनिफिट लेना चाहिए, इग्नोर नहीं करना चाहिए। इग्नोर करोगे तो भाई फिर पीछे रह जाओगे। तो अभी हम बात कर रहे हैं Banknifty के बारे में। तो Banknifty का मैं क्या करता हूँ, एक बार आपको पहले चार्ट खोल के दिखाता हूँ, 15 मिनट के, सॉरी हाँ, 15 मिनट के चार्ट पे हम चलते हैं और 15 मिनट के चार्ट पे तो हमने क्या किया, 30 मिनट का टाइम फ्रेम ओपन कर लिया Bank Nifty में, 15 मिनट का नहीं किया क्योंकि उसमें बहुत छोटा दिख रहा था। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि Bank Nifty क्या हुआ है, Bank Nifty सीधा रैली दिया है एक। अब ज़्यादा नहीं यार, ऐसा थोड़ी होता है कि बस चलता रहे रॉकेट बन जाए। क्या आपने कभी ऐसा देखा है कि चार्ट, कोई भी चार्ट देखा है? बहुत कम चार्ट होंगे, वो भी Stocks के चार्ट होंगे। इंडेक्स में ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं चलता है इंडेक्स। इसको रिट्रेसमेंट लेना पड़ेगा, या तो यहाँ पर रिट्रेसमेंट लेगा, ठीक है, छोटा सा रिट्रेसमेंट लेगा तो भी आपके लिए अपॉर्चुनिटी बनती दिखाई पड़ रही है, और बड़ा रिट्रेसमेंट लेता है तो ये आपके लिए एकदम बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि भाई बस ले लो अभी फिलहाल के लिए। अब आप कहोगे, आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि ये ब्लैक लाइन यहाँ पर कहाँ से आ गई बीच में अचानक से। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए लास्टली यहाँ पर क्या हुआ था, मार्केट ने इस जगह पर अपना सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर देखोगे रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लिया एंड फिर ब्रेकआउट दिया इस लेवल पर। इस ब्लैक लाइन को ध्यान से देखते रहिएगा अभी, ये देखिए, फिर मार्केट ने इस जगह पर सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया एंड रेजिस्टेंस लिया। तो ये ट्रेंड लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाती है अगर Bank Nifty हमको क्या करता है, एक मौका देता है मंडे के ट्रेडिंग सेशन में और यहाँ पर एक डिप लगाता है। तो ये लेवल है कौन सा, ये लेवल आपका निकल कर आता है 40, मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर, ये लेवल आपका 48,650, 48,650। तो ये डिप लेवल पर अगर कहीं आपको मिलता है, इनकेस मार्केट यहाँ पर गैप डाउन ओपन ही हो जाए तो भी मुझे लगता है काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है और यहाँ से एक अपसाइड का मोमेंटम आपको Bank Nifty में देखने को मिल सकता है 48,650। तो पहला बाइंग लेवल रहा। तो दूसरा बाइंग लेवल रहेगा वो रहेगा आपका 49,100 के ऊपर, यानी कि जब Bank Nifty 49,100 के ऊपर निकल जाएगा तो, और बहुत ही अच्छी बात ऐसी हो जाती है कि अगर ये 9:35 के बाद ब्रेकआउट दे तो एक काफ़ी ज़्यादा कंफर्मेशन हमको मिल जाएगा और इस लेवल के ऊपर भी हम बाइंग करके चल सकते हैं 49,100 के ऊपर। ठीक है, तो ये दो बाइंग लेवल रहे। सेलिंग लेवल की मैं बात करता हूँ तो सेलिंग लेवल आपके लिए होने वाला है 48,950 टू 49,050। बिल्कुल अभी रेंज कितने पॉइंट की, ध्यान से देखिएगा, यह 100 पॉइंट की रेंज है और यहाँ से लेके यहाँ तक ये जाती है, ये स्टार्ट होती है। तो इस रेंज में कहीं अगर आपको Bank Nifty फ्लैट ओपन होता हुआ दिखाई पड़ता है और रेजिस्टेंस लेता है तो भी सेलिंग का मौका बनेगा। गैप डाउन ओपनिंग के बाद सीधा रेजिस्टेंस लेने जाता है, ऊपर नहीं जा पा रहा है तो भी सेलिंग का मौका बन सकता है। और मान लो ह्यूज गैप अप हो गया और गैप अप के बाद भी नीचे आ रहा है तो भी आपके लिए सेलिंग लेवल की तरह काम कर सकता है। तो ये आपके लिए सामने सेलिंग लेवल मैंने रखा। तो Bank Nifty की ये कुछ एनालिसिस थी। अब चलते हैं फिन निफ्टी के चार्ट पे। फिन निफ्टी के चार्ट की मैं बात करूं तो ये आपका डेली टाइम फ्रेम मैंने ओपन कर लिया है फिन निफ्टी में। डेली टाइम फ्रेम पर क्या देखोगे, फिन निफ्टी थोड़ा ज़्यादा ऊपर आ चुका है Bank Nifty में, तो यहाँ पर हम ब्रेकआउट ट्रेड नहीं कर सकते। जैसे मैं Bank Nifty में हम रेडी हैं तैयार करने के लिए, फिन निफ्टी में नहीं कर सकते। रीज़न क्या है फिन निफ्टी में नहीं कर सकते हम, because इसका रेजिस्टेंस बिल्कुल इसके सर पे खड़ा है। अब यहाँ से थोड़ा ऊपर जाएगा फिर रेजिस्टेंस ले लेगा, नीचे आ सकता है। तो ऐसा ट्रेड लेना ही क्यों जिसमें रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मैच ना हो हमारा। तो अभी क्या करते हैं, इसको चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर लेके, और 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर मैं आपको, वेट अ मिनट गाइज, लेवल बता देता हूँ कि अगर मान लो ये डिप लेता है इस जगह पर, इस पर्टिकुलर लेवल पर डिप लेता है, तो ये 21,750 का लेवल होगा और गैप डाउन ओपनिंग भी होती तो भी एक बहुत ही अच्छा मौका बन सकता है बाइंग साइड के लिए। एक ही बाइंग लेवल हमारे पास बाइंग फिन निफ्टी में, हालांकि दूसरा भी है 21,500, लेकिन खुद सोचो ये 350 पॉइंट, 350 पॉइंट नीचे की बात मैं कर रहा हूँ, जो कि कुछ जम नहीं रही है बात, इसलिए मैं इस लेवल को अभी नहीं मेंशन कर रहा हूँ यहाँ पे। सेलिंग साइड के लिए 21,720, 21,720 के नीचे अगर फिन निफ्टी निकलता है, यानी सपोर्ट को तोड़ता है और फिर इसके नीचे निकलता है, तो हमारे पास एक मतलब फ्री स्पेस है जहां पर हम एक सेलिंग साइड का ट्रेड अपना इनिशिएट कर सकते हैं। तो this is our first selling level. दूसरा सेलिंग लेवल आपको पता है, सीधी सी बात है भाई, रेजिस्टेंस है 22,000 का एक राउंड साइकोलॉजिकल नंबर है, तो ये तो एज अ रेजिस्टेंस की तरह काम करने ही वाला है। तो ये रही दोस्तों कुछ निफ्टी, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी के एनालिसिस। ये रहा हमारा Telegram channel market trader official नाम से, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। सारी चीज़ें मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पोस्ट करता रहता हूँ, लेवल्स पोस्ट करता हूँ, स्टॉक्स के चार्ट पोस्ट कर देता हूँ और इन्फॉर्मेटिव चीज़ें, दिन का सिर्फ एक और दो मैसेज ही आता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में फ्री ऑफ कॉस्ट है, नॉलेज गेन करना है तो जरूर जरूर ज्वाइन करो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, नॉलेज ही मिल रही है, बाकी कुछ नहीं मिल रहा है। Thank you so much for watching दोस्तों। मैं वीडियो के बीच में बोलना भूल गया था लाइक करने के लिए, बट मुझे पता है आप लोगों ने पहले ही कर दिया होगा। Thank you so much.